नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है activity 11.1। हमारी साइंस की बुक के अंदर जो activity 11.1 है ना, उसे हमने डिस्कस करना है। तो फाइनली आपका कुछ इस तरह का डायग्राम बनेगा। अब ये बनेगा कैसे, स्टेप बाय स्टेप उसे डिस्कस करते हैं। फर्स्ट पॉइंट पे आते हैं, fix a sheet of white paper on a drawing board using drawing pins. सबसे पहले आपने एक वाइट शीट लेनी है और ड्राइंग बोर्ड के ऊपर पिंस को यूज करके आपने अपने वाइट शीट को या वाइट पेपर को अच्छे से फिक्स कर देना है। Place a glass prism on it in such a way that it rests on its triangular base. Trace the outline of the prism using a pencil. फिर आपने वाइट शीट के ऊपर एक प्रिज्म को रखना है। ये देखो डायग्राम के अंदर सबसे पहले आपने ना एक वाइट शीट लगा देनी है। फिर वाइट शीट के ऊपर आपने ये वाला प्रिज्म रख दिया। जो प्रिज्म है, जब आप वाइट शीट के ऊपर अपने प्रिज्म को रखोगे ना, फिर पेंसिल से आपने प्रिज्म की जो आउटलाइन है ना उसे स्केच कर लेना है। तो प्रिज्म की आउटर बाउंड्री के ऊपर आपने पेंसिल चलानी है, जिससे आपकी जो वाइट पेपर था ना, जो आपकी वाइट शीट थी, उसके ऊपर ये प्रिज्म की आउटलाइन बन जाएगी। मैं डायग्राम के थ्रू ही आपको पूरी एक्टिविटी एक्सप्लेन कर दूं कि क्या क्या स्टेप करने हैं। स्टेप नंबर वन, सबसे पहले वाइट शीट ली। स्टेप नंबर टू, उसके ऊपर आपने प्रिज्म को रख दिया। उसके बाद आपने पेंसिल से प्रिज्म की आउटलाइन स्केच कर ली। इतना हो गया। फिर आपने प्रिज्म को यहां से हटा देना है। तो ये वाला ट्रायंगल तो बना हुआ है ना आपके पास वाइट शीट के ऊपर। उसके बाद आपने स्केल लेना है, पेंसिल लेनी है और ये वाली जो साइड है ना ए बी, इस वाली साइड के ऊपर ये वाली लाइन बना देनी है पी ई। किसी भी एंगल पे बना सकते हो, ऐसे बना दो, थोड़ा सा इधर से बना दो, किसी भी एंगल के ऊपर आपने ये वाली लाइन पी ई बना देनी है। जब आप ये वाली लाइन बना दोगे, फिर इस लाइन के ऊपर आपने दो पिन्स को फिक्स करना है। एक पिन आपने पॉइंट पी पे फिक्स कर देना है, वो पिन्स होते हैं ना छोटे छोटे से, एक पिन को आपने पॉइंट पी पे फिक्स करना है और दूसरे पिन को आपने पॉइंट क्यू पे फिक्स करना है। इस बात का ध्यान रखना है कि जो दोनों पिन्स हैं एकदम सीधे होने चाहिए। आपने प्रिज्म रखा था, प्रिज्म के आउटलाइन बना ली थी, उसके बाद ये आपने लाइन बनाई थी, प्रिज्म हटा दिया था, ये वाली लाइन बनाई थी, यहां पे आपने दो पिन्स को फिक्स कर दिया। उसके बाद जो प्रिज्म आपने हटा लिया था ना, उस प्रिज्म को दोबारा से आप यहां पे रख दोगे। जैसा आपने आउटलाइन बनाई थी ना, एग्जैक्टली उस आउटलाइन के ऊपर ही रखना है, हल्का सा भी इधर या उधर बाहर की तरफ नहीं होना चाहिए। तो अब यहाँ पे प्रिज्म पड़ा हुआ है, दो पिन्स आपने इस तरफ लगा रखे हैं पॉइंट पी और पॉइंट क्यू के ऊपर। जिस साइड पे आपने दो पिन्स लगा रखे हैं ना, उसको छोड़ के जो दूसरी साइड है, यहां से अब आपने देखना है।
प्रिज्म के लेवल तक ही चले जाना, मतलब आपकी जो आंखों का लेवल है ना वो यहाँ पे प्रिज्म के लेवल तक ही होना चाहिए। ऐसे थोड़ा सा झुक के फिर आपने इस तरफ से देखना है। जब आप इस तरफ से प्रिज्म के बीच में से देखोगे ना तो दूसरी तरफ ये जो आपने दो पिंस लगा रखे हैं, ये दोनों पिंस आपको नजर आएंगे। ये जो दो पिंस आपको नजर आ रहे हैं, जब आप इस तरफ से देख रहे हो तो उसकी सीध के अंदर ही दो पिंस आपको नजर आ रहे हैं, उनकी एकदम सीध में, उनकी एकदम स्ट्रेट लाइन के अंदर आपने इस तरफ दो पिंस और फिक्स कर देने हैं। जहां जहां पे आप थर्ड पिन लगाओगे और जहां पे फोर्थ पिन लगाओगे ना, उन्हें पॉइंट आर और पॉइंट एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये वाली बात आई समझ में? प्रिज्म आपने रख दिया था, दो पिन्स आपने यहां पे लगा रखे थे पी और क्यू। जिस तरफ दो पिन्स लगा रखे हैं उसे छोड़ के दूसरी तरफ से आपने प्रिज्म के बीच में से देखना है। जब आप प्रिज्म के बीच में से देखोगे आपको ये वाले दो पिन्स नजर आ रहे होंगे। इन दोनों की एकदम सीध में ही, एकदम स्ट्रेट लाइन के अंदर आपने यहाँ पे दो और पिन्स फिक्स कर देने हैं। जब आप ये दो पिन्स लगा दोगे ना, बस फिर जो बीच वाला प्रिज्म है उसको दोबारा से हटा के साइड पे रख देंगे। ये वाले जो पिन्स आपने जहां पे लगाए थे इन पिन्स को भी हटा दो। जिस पॉइंट पे वो लगा था ना वहां पे छोटा सा होल हो जाएगा ना, उसे आर और एस से रिप्रेजेंट कर देना, इनको ज्वाइन कर देना, तो ये वाली लाइन बन जाएगी। तो अब ट्रायंगल बन गया है और दो लाइंस बन गई है। ट्रायंगल बना, एक तो ये वाली लाइन बन गई है और एक ये वाली लाइन बन गई है। तो जिस पॉइंट पे ये फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन प्रिज्म को टच कर रही है ना, उनको भी आपने बीच में से ज्वाइन कर देना है, तो ये आपकी थर्ड लाइन बन जाएगी। ये वाला जो फेस था एक परपेंडिकुलर इसके ऊपर बनाना है और ये जो दूसरा फेस था एक परपेंडिकुलर इसके ऊपर बनाना है, दो परपेंडिकुलर्स बनाने हैं। आप प्रोटेक्टर को यूज कर लेना, डी को यूज करके डायरेक्टली ये 90 के एंगल पे एक ये वाला परपेंडिकुलर बना देना है और एक ये दूसरा परपेंडिकुलर बना देना है। ये नॉर्मल रेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये जो स्टार्टिंग में फर्स्ट लाइन बनाई थी ना, उसको आगे की तरफ एक्सटेंड कर दो और इधर से जो दूसरी लाइन बनी थी इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड कर दो। बस डायग्राम हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसके अंदर ये P से लेकर Q तक ये इंसिडेंट रे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ई एफ ये रिफ्रैक्टेड रे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एफ आर एस ये इमर्जेंट रे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में एंगल ऑफ इंसिडेंस बनेगा, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बनेगा, इमर्जेंट रे और नॉर्मल के बीच में एंगल ऑफ इमरजेंस बनेगा। और ये वाली जो लाइन है ना, इसका नाम है extension of incident ray, extension of incident ray, और ये थी इमर्जेंट रे, और ये पीछे वाली है backward extension of emergent ray. Incident ray की फॉरवर्ड एक्सटेंशन और इमर्जेंट रे की बैकवर्ड एक्सटेंशन के बीच में जो एंगल बनेगा वो एंगल ऑफ डिविएशन है।
तो बस यही हमारी एक्टिविटी थी। हमने ग्लास प्रिज्म में से किस तरह से रिफ्रैक्शन होता है उसे डिस्कस करना था। क्लियर हो गया? एक बार दोबारा बता देता हूं। सबसे पहले आपने एक वाइट पेपर लेना है, शीट लेनी है, उसके ऊपर आपने प्रिज्म को रखना है, प्रिज्म की आउटलाइन आपने स्केच कर लेनी है। प्रिज्म की आउटलाइन स्केच कर ली, फिर आपने प्रिज्म को रिमूव कर देना है और यहां पर एक लाइन बना देनी है, किसी भी एंगल पे बना सकते हो। जो लाइन आप बनाओगे ना, उस लाइन के ऊपर आपने दो पिंस को फिक्स कर देना है। पतले पतले दो पिंस होंगे, उनको आपने यहां पे फिक्स कर देना है। फिर आप प्रिज्म को दोबारा से रखोगे और दूसरी तरफ से प्रिज्म के बीच में से पिंस को देखोगे। आपको ये वाले इधर के दो पिंस ना नजर आ रहे होंगे। जो दो पिंस आपको नजर आ रहे हैं ना, उसकी सीध के अंदर ही, उसकी स्ट्रेट लाइन के अंदर ही आपने यहां से देखने पे थर्ड और फोर्थ पिन लगा देना है। यहां से आपको देखोगे ना तो आपको इधर ही नजर आ रहे होंगे। अपनी सीध में ही आपने ये वाले दो पिंस लगा देने हैं। जब ये वाले दो पिंस आप लगा दोगे बस, फिर प्रिज्म हटाओ, इन दोनों पॉइंट्स को आर और एस का नाम दे दो, ये वाली लाइन को ज्वाइन करो। ये लाइन तो पहले ही बनी हुई है, इसको बीच में से ज्वाइन कर दो। दो परपेंडिकुलर्स बनाने हैं, एक परपेंडिकुलर इस तरफ, दूसरा परपेंडिकुलर इस तरफ। जो परपेंडिकुलर लाइंस हैं उन्हें डॉटेड बनाना है। ये इंसिडेंट रे को आगे एक्सटेंड करो, इमर्जेंट रे को पीछे की तरफ एक्सटेंड करो, सारे एंगल्स को रिप्रेजेंट कर दो, तो ये बन गया आपका डायग्राम। ये इंसिडेंट रे है, रिफ्रैक्टेड रे, इमर्जेंट रे, ये वाला नॉर्मल है, ये भी नॉर्मल है, इसको बोलेंगे एक्सटेंशन ऑफ इंसिडेंट रे। और ये वाली जो लाइन है इसे बोलेंगे backward extension of emergent ray. Angle of incidence, angle of refraction, angle of emergence, angle of deviation. और ये जो ऊपर वाला एंगल होता है इसे बोलते हैं प्रिज्म एंगल। क्लियर? बस यही कॉन्सेप्ट था इसके अंदर ना।